हेलो बच्चों, कैसे हो? तो हम लेक्चर नंबर वन और टू में Mole Concept के ऊपर थे और हमने कुछ एक दो क्वेश्चंस Mole Concept के सॉल्व किए थे। हम कुछ और क्वेश्चन आज सॉल्व करेंगे ताकि आप इस कंसेप्ट को अच्छे से समझ सकें। क्वेश्चन वही और वैसे ही है जो नीट में पूछे जाते हैं, उस, उसी टेक्निक पर फोकस्ड क्वेश्चन रहेंगे। तो मी class में आप सब लोगों का स्वागत है। जुनून और जीत सफलता की पहली सीढ़ी है। तो चलिए जुनून और जीत की इस यात्रा को हम आगे बढ़ाते हैं और आज Mole Concept से जुड़ी हुई कुछ और बातें हम समझते हैं। तो देखिए आपके सामने कुछ ये, अ, फोर पॉइंट्स हैं। इन पॉइंट्स पर नीट में क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली रिपीट होते हैं। पहला होता है what is the mass of an atom, means अगर आपको किसी एलिमेंट के an atom दिए हुए हैं और पूछा गया है कि उसका मास क्या है, तो वैसे तो आप जनरल, अ, कॉन्सेप्ट से सॉल्व कर सकते हैं, पर बहुत बेस्ट ये होगा कि आप ये वाला रिलेशन याद कर लें, M N upon M upon N into M. M क्या हुआ? मोलर मास, एन क्या हुआ? एवोगैड्रो नंबर, और स्मॉल एन वो एटम जो आपको क्वेश्चन में दिए जाएंगे। जैसे कि हम आपसे कहें कि आपके सोडियम के, सोडियम के six into ten power twenty atom का मास क्या होगा, तो आप उसको बड़ी आसानी से एग्जाम में विद इन टेन सेकेंड सॉल्व कर सकते हैं। सीधा आप इसके अंदर एवोगैड्रो का डिवाइड कर दीजिए और इसके मोलर मास ट्वेंटी थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आप देखेंगे ये सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा और twenty three into ten power minus three gram ये आपके सोडियम के इतने एटम का mass within five second it will be clear, आप क्लियर हो जाएगा। दूसरी सबसे अच्छी बात यह है, नीट के अंदर जो आपको फिगर्स दिए जाएंगे वो बिल्कुल इजी होंगे, इजीली आप उसको कैंसिल करके अपना आंसर ला सकते हैं। ठीक है, तो पहला हमारा जो पॉइंट है वो था what is the mass of an atom. आपको क्वेश्चन में an atom दे दिए गए और पूछा आपका, अ, मास क्या होगा, तो आप इस फार्मूले का यूज कर सकते हैं। सेकंड आप आ जाएंगे how many atom are there in m gram, means आपको अब मास दिया हुआ है और पूछा गया है कि इस, इस मास में कितने एटम होंगे, तो उसके लिए फार्मूला आपके पास होगा M N upon capital M. कैसे? जैसे अगर आपसे कहा जाए फिफ्टी सिक्स ग्राम फेरिक में कितने एटम होंगे? तो नेचुरली 56 ग्राम क्या हुआ, एवोगेड्रो नंबर हुआ, राइट। मतलब 56 ग्राम आपका one, uh, mass of one atom, one, uh, mole atom, mole atom. आपको पता है फेरिक का एटॉमिक मास 56 ग्राम होता है, और 56 ग्राम फेरिक के अंदर आपको अगर एटम पूछे गए तो नेचुरली एवोगेड्रो का जो नंबर है उतने ही एटम इसके अंदर होंगे, क्योंकि हमने हमारी गोल्डन लाइन में पढ़ा हुआ है। क्या पढ़ा हुआ है? 1 mole equal to atomic mass equal to Avogadro number equal to 22.4 litre of volume. अगर आपसे कहा जाए 23 ग्राम एफ ई में कितने एटम होंगे, how many atom, तो आप क्या करेंगे, 23 में आप मॉलिक्यूलर मास का डिवाइड करेंगे और एवोगेड्रो का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आप देखेंगे कि ये हुआ, हो गया 2, मतलब N by two atom 23 gram ferric में अवेलेबल होंगे। दूसरा, आप या तो ये फार्मूला यूज करें या फिर हमारी गोल्डन लाइन में जो लिखा हुआ है 1 mole equal to N number of atom, मतलब एवोगेड्रो नंबर ऑफ एटम, तो आप इसको मोल में चेंज कर दें। 23 ग्राम, आप बहुत जनरल और कॉमन सेंस से पता लगा सकते हैं कि 23 ग्राम 56 का आधा हो रहा है, मतलब ये फेरिक का आधा मोल है, तो आधे मोल में मतलब हाफ मोल में एन बाई टू एटम होंगे। क्लियर आ रहा है समझ में? फिर से देखेंगे, हमारा ये जो रिलेशन है अल्टीमेट, अ, रिलेशन है ये 1 mole equal to atomic mass equal to N number of particle equal to 22.4 litre of volume. यहीं से स्पष्ट होता है कि अगर आपको मोल पता है कि आपके दिए हुए क्वेश्चन में एलिमेंट का मोल क्या है, तो आप इमीडिएट बता सकते हैं कि अगर एक मोल है तो एन एटम होंगे, अगर हाफ मोल है तो एन बाई टू एटम होंगे, अगर 10 मोल है तो टेन एन एटम होंगे। या फिर आप सीधा ये रिलेशन यूज करें, दिए हुए मास में आप सीधा मॉलिक्यूलर मास का डिवाइड करके एन का मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। तो एक सेकंड ट्रिक और, अ, इजी वेस्ट मेथड जो आप एग्जाम में कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है what is volume of one atom of any element. किसी भी एलिमेंट के एक एटम का वॉल्यूम क्या होगा, इस पर भी क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, तो बहुत आसान है।
आप सीधा फार्मूला लेंगे 22.4 अपान, अगर एनटीपी लिखा हुआ है what is the volume of one atom of an element at NTP, तो आप सीधा 22.4 में एवोगेड्रो नंबर का six into ten power twenty three का डिवाइड कर दें। अगर आपको एन एटम का मॉलिक्यूल वॉल्यूम निकालना है तो आप इसमें एन का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपके पास आ जाएगा एन एटम का वॉल्यूम। इस रिलेशन पर भी क्वेश्चन बहुत आते हैं, अभी हम कुछ क्वेश्चन की ओर प्रैक्टिस करेंगे। फिर हमारा अगला फिफ्थ पॉइंट आता है, what is the volume of an atom. Okay, ये उसी का रूप है, ये एक एटम का था, ये एन एटम का है, ठीक है। चलिए अब हमने जो समझा है इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन करते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपके सामने नीट का एक क्वेश्चन हमने लिखा है। क्वेश्चन है one C C of N two O at N T P content, मतलब one cubic centimetre N two O में क्या होता है, इतने एटम होते हैं या इतने मॉलिक्यूल होते हैं या इतना इलेक्ट्रॉन होता है या ऑल ऑफ अबव। क्वेश्चन बहुत सरल है, सभी क्वेश्चन का पैटर्न एक जैसा है, सारे क्वेश्चन हमारी उस गोल्डन लाइन से सॉल्व होते हैं। सबसे पहले आपको पता होगा one centimetre cube, Q C C मतलब one centimetre cube equal to होता है वन एम एल, करेक्ट। एक तो ये आपकी जानकारी में होना चाहिए। हमारे पास हमारी उस गोल्डन लाइन में लिखा हुआ है one mole equal to twenty two point four litre at N T P. इसको आप एम एल में लिखेंगे तो two two four double zero M L हो जाएगा। दोनों का मतलब एक ही होता है। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में two two double four zero, यहाँ पर टू टू फोर मतलब एम एल में टर्न किया हुआ है, और हमारी जो क्वेश्चन है वो भी सीसी में दी हुई है, तो हम सीसी को बदलेंगे एम एल में। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो कैसे पढ़ा जाएगा कि one C C of N two O मतलब one M L of N two O, correct. NEET ने थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट किया है, आप उसको अपने कॉन्सेप्ट से सीधा कर दो। हम ये मान के चलेंगे कि आपको इतनी चीज़ें हमेशा आपके ब्रेन में फिट है। तो one M L of N two O at N T P content, तो सबसे पहले हमारी golden line one mole N two O में twenty two point four litre या two two four double zero M L volume होता है एन टी पी पर। तो वन सी सी मतलब one M L N two O मतलब one upon two two four double zero mole, what mole. पहले तो आपने ये कन्वर्ट कर दिया। जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि जब भी आप कोई क्वेश्चन करने जाओ उसको मोल में कन्वर्ट कर दो। हमने सबसे पहले one C C of N two O को मोल में कन्वर्ट कर दिया। तो हमारी गोल्डन लाइन में लिखा हुआ था one mole equal to two two four double zero M L, तो one M L equal to one upon two two four double zero number of mole in one M L, ठीक है। अब हम इन चार ऑप्शन को कंफर्म करेंगे। सबसे पहले उसने बोला एटम, तो वन मोल में कितने एटम होते हैं?
वन मोल में होते हैं one upon two two four double zero into six into ten power twenty three, correct. यहाँ पर लिखेंगे मॉलिक्यूल, क्या लिखेंगे? मॉलिक्यूल, क्योंकि आपका one C C N two O है और एन टू ओ को हम मॉलिक्यूल बोलते हैं। यहाँ पर जो हमने लिखा six upon two two four double zero into ten power twenty three molecule, अगर आप इसको atom में चेंज करेंगे तो आप देखिए कितने atom दिख रहे हैं आपको। एन टू ओ के अंदर एन के दो atom और ऑक्सीजन का एक, कुल मिलाकर हो गए तीन atom, करेक्ट। तो आप वन सीसी में इतने मॉलिक्यूल हैं, अगर मैं इसमें हम थ्री का मल्टीप्लाई कर दें तो ये बन जाएंगे atom, two two four double zero into ten power twenty three. अब लिखेंगे हम atom, तो आप देखेंगे eighteen upon two two four double zero into ten power twenty three atom आपके वन सीसी में होंगे। आपको बात समझ में आ रही है? हमने हमारी गोल्डन लाइन की मदद से वन एम एल का में कितने मोल होंगे वो निकाल लिया। सीधी सी बात है, आप इसको वन करना चाहेंगे तो ये इधर डिवाइड हो जाएगा, ये हो गया। मोल को हमने चेंज किया मॉलिक्यूल में by multiplying Avogadro number. Avogadro number के मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास यहाँ पर atom लिखा हुआ है, हमने atom में बनाने के लिए देख लिया वन मोल में कितने atom है, तीन atom है, तो तीन का हमने मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो गया एटीन इंटू, इसका आंसर हो गया एटीन इंटू, आप इसको नोट डाउन कर दें, eighteen, eighteen upon two two four double zero into ten power twenty three हुआ। अब आप पहले ऑप्शन को मैच करें, आपके पास वन पॉइंट एट है, ठीक है, आप वन पॉइंट एट कर देंगे तो एक ज़ीरो कम हो जाएगा, ओके। और उसके बाद आप जब इसको यहाँ से माइनस करेंगे तो ये टेन पावर ट्वेंटी टू हो जाएगा, मतलब हमारा option number A बिल्कुल फिट बैठ रहा है। One C C of N two O में इतने atom आपको मिल जाएंगे, करेक्ट। चलिए हमारे पास एक ऑप्शन है डी ऑल, तो ऑल लिखा है, इसका मतलब हमको बी और सी को भी चेक करना पड़ेगा, करेक्ट। चलिए बी और सी को चेक करते हैं। हमारे पास बी में लिखा हुआ है मॉलिक्यूल, और मॉलिक्यूल लिखा हुआ है तो हमने सबसे पहले वही निकाला था, one C C equal to one upon two two four double zero what mole. Mole से हमने मॉलिक्यूल बनाया, तो आपको पता है एक मोल में कितने मॉलिक्यूल होते हैं, एवोगेड्रो, और ये six into zero two three into ten power twenty three ये एवोगेड्रो नंबर है, ये N by two two four double zero हो गया, मतलब ये आंसर भी सही है। इसका मतलब ये हुआ कि इस क्वेश्चन के दो आंसर सही है, तो आप तीसरे को चेक नहीं भी करेंगे तो चल जाएगा, क्योंकि हमारे पास एक आंसर है ऑल, और ऑल है मतलब नीट में केवल एक ही आंसर सही होता है, तो जब ये दो आंसर सही हो तो तीसरा भी सही होगा। तो हम ऑल को टिक करेंगे। अब आपके सामने ये क्वेश्चन बहुत सरल है। जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप इस क्वेश्चन को विद इन फिफ्टीन सेकंड सॉल्व कर देंगे। क्यों? क्योंकि आपका ऑप्शन बी तो डायरेक्ट दिख रहा है, एन अपान वी। अभी हमने जो पॉइंट लिखा था उसमें क्या लिखा था, वॉल्यूम ऑफ, मतलब वन सीसी वॉल्यूम में कितने एटम होंगे या मॉलिक्यूल होंगे, तो वो सीधा आपका N upon V N T P पर, तो वो ये डायरेक्ट दिख रहा है। तो ऑप्शन बी तो हमको सीधा क्वेश्चन देख के समझ में आ रहा है। ऑप्शन ए के लिए हमने इसी ऑप्शन बी का सहारा लिया। अगर हम मॉलिक्यूल को एटम में चेंज करना चाहें तो वन मोल में कितने एटम दिख रहे हैं आपको, तीन। तो सीधा यहाँ अगर आप तीन का मल्टीप्लाई करेंगे six point zero two three में तो आपका एटीन डायरेक्ट आ जाएगा। बस आपको थोड़ा सा जीरो में शार्पनेस यूज़ करना पड़ेगी, तो आपका आंसर ए भी एग्जैक्टली बी से सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से नीट का ये क्वेश्चन जो बहुत सरल है, ये क्वेश्चन भी हमारे इस गोल्डन लाइन से सॉल्व होता है। चलिए हम एक क्वेश्चन और देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, how many molecule of electron weight one kilogram. क्या क्वेश्चन है, how many molecule of electron weight one kilogram. तो हमारे पास नीट का एक और क्वेश्चन है, how many mole of electron weight one kilogram. चार ऑप्शन है हमारे पास। चार ऑप्शन में से ये ऑप्शन बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन का वजन, अब आपको ये basic जानकारी होना चाहिए, मास ऑफ वन इलेक्ट्रॉन क्या होता है, nine point one into ten power minus thirty one kilogram. हमारी लाइन के अंदर लिखा हुआ है one mole equal to atomic mass equal to Avogadro number, right. मतलब एक मोल में इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, करेक्ट। तो हमारे पास एक मोल में हुए one mole contain six into ten power twenty three electron. One mole electron के अंदर इतने पार्टिकल इलेक्ट्रॉन के होंगे और एक इलेक्ट्रॉन का वजन नाइन पॉइंट वन है। तो mass of electron in one mole कितना हो गया, six into ten power twenty three into nine point one into ten power minus thirty one. समझ रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन का मास इतना है, ओके। एक मोल में six into ten power twenty three electron होते हैं। अब एक इलेक्ट्रॉन का अगर इतना मास है तो इतने इलेक्ट्रॉन का मास कितना होगा, इतना होगा। मतलब one mole electron equal to six into nine point one into ten power minus eight kilogram. और हमसे पूछा गया है वन किलोग्राम में कितने मोल होंगे, तो हम सीधा इसको उठाकर इसके डिवाइड में कर देंगे six into nine point one into ten power minus eight, तो इधर बचेगा वन किलोग्राम। और आपके पास आ गया वन किलोग्राम में number of mole one upon six into ten nine point one. तो आपके पास ये वाला question last option one upon nine point one into six zero two three into ten power eight. तो इस क्वेश्चन का ये सॉल्यूशन हुआ। तो आपने देखा हमने कुछ क्वेश्चन नीट के सॉल्व किए। हर क्वेश्चन का लॉजिक एक जैसा है, थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना है। इस लाइन को आपको बहुत अच्छे से यूज करना है। सारे क्वेश्चन इसी लाइन से शुरू होते हैं और इसी लाइन से सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। थोड़ी सी ट्विस्टिंग क्वेश्चंस में आती है जिसमें आपको अपना दिमाग लगाना है। जैसे यहाँ पर उसने लिखा है कि how many mole of electron weight one kilogram. तो यहाँ एक चीज़ जो basic है आपको पता होना चाहिए कि एक इलेक्ट्रॉन का मास इतना होता है। बाकी फिर हमारे कंसेप्ट में है कि वन मोल में इतने इलेक्ट्रॉन, जैसे कि एक कप का वजन सपोज करो टेन ग्राम है और आपके पास टेन कप है तो आप क्या करोगे, सीधा मल्टीप्लाई करोगे। तो ऐसे ही इतने इलेक्ट्रॉन्स का वजन निकालने के लिए हम एक इलेक्ट्रॉन का वेट इसके अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे और ये सारे इलेक्ट्रॉन वन मोल में है। तो हमारे पास सीधा रिलेशन आ गया कि वन मोल इलेक्ट्रॉन का वेट इतना है और आपको चाहिए वन किलोग्राम में कितने मोल, तो आप इसको उठा के इसके डिवाइड कर दो, तो यहाँ बचेगा वन किलोग्राम और इधर आ जाएगा वन अपॉन दिस मोल। ठीक है। और अगर आपको इसमें कोई क्यूरीज है और आपको अगर और समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट्स बॉक्स में हमको आप लिख कर भेज सकते हैं, तो हम इसके लिए फिर से आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं, नए तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो हमारे इस Mole Concept के टॉपिक नंबर वन में how to calculate number of atom, volume of atom, mass of atom, number of mole, ये सारी चीज़ें हमने देखी कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू। हम इस चैप्टर के सेकंड टॉपिक को टच करेंगे। सेकंड टॉपिक है स्टोइकियोमेट्रिक कैलकुलेशंस। स्टोइकियोमेट्रिक कैलकुलेशन का मतलब आपको एक केमिकल रिएक्शन दे रखी है। सपोज करो आपने मैग्नीशियम को बर्न किया तो आपका प्रोडक्ट हुआ MgO, करेक्ट। अब इस इक्वेशन से रिलेटेड बहुत सारी बातें हमसे पूछी जा सकती है। सबसे पहले हम इस इक्वेशन को पूरा समझते हैं, कैसे समझा जाता है। आप ये देखिए कि आपका ऑक्सीजन का एटॉमिक मास होता है 16, तो ऑक्सीजन O2 molecule का मास हुआ 32 ग्राम।
आपके पास मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का मास होता है 24 ग्राम, इसमें 2 का मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया 48 ग्राम। आपका ये हो गया 2 इंटू मैग्नीशियम 24 और ऑक्सीजन 16, तो आपका हो गया ये 40 टू जा 80 ग्राम। अब क्या समझेंगे आप, सबसे पहले इस basic concept को समझना आप। इस पूरी इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्मेट में अगर कंप्लीट करना है तो आपके पास 2 mole M G, 1 mole of oxygen होना चाहिए। ये दोनों आपस में रिएक्ट करके 2 मोल ऑफ एम जी ओ बनाएंगे। ये इस इक्वेशन से जुड़ी हुई पहली बात। दूसरी बात, आपको इसको अगर ग्राम में चेंज करना है तो आप इसको ग्राम में चेंज करेंगे तो 48 ग्राम मैग्नीशियम 32 ग्राम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा और 80 ग्राम ऑफ एमजीओ बनाएगा। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आया कि 10 gram Mg react with oxygen and gives MgO, तो how much oxygen is required to react with a 10 gram of magnesium, correct? क्या हुआ question, 10 gram magnesium react with oxygen O2 completely and gives MgO. So what amount of amount of O2 will required? Okay, 10 gram Mg O2 से रिएक्ट करता है कंप्लीटली, तो कितने ग्राम मैग्नीशियम हमको रिक्वायर्ड होगा, ये क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो आप कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो जो इसका स्टैंडर्ड इक्वेशन है वो हमेशा इसी रेशियो में रिएक्ट करेगा। सबसे बढ़िया टेक्निक आप देखिए, मैग्नीशियम 48 ग्राम, ऑक्सीजन 32 ग्राम और एमजीओ 80 ग्राम, ये रेशियो हो गया। 48 ग्राम अगर आप मैग्नीशियम लेते हैं तो आपको 32 ग्राम ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी और उससे 80 ग्राम एमजीओ बनेगा। अभी आपके क्वेश्चन में आपने क्या ले लिया, 10 ग्राम एमजी ले लिया। अब हमें नहीं पता कि ऑक्सीजन कितना चाहिए, बहुत आसान है, आप यहाँ पर एक सपोज कर लो कि 10 ग्राम से एक्स ग्राम ऑक्सीजन रिएक्ट करके हमको एमजीओ देगा, करेक्ट। अब इसका जो रेशो है उसी रेशो में हमेशा मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा।
आप अगर मैग्नीशियम की मात्रा चेंज करोगे तो ऑक्सीजन की मात्रा भी आपको चेंज करना पड़ेगी। तो हमने मान लिया कि 10 ग्राम मैग्नीशियम से एक्स ग्राम ऑक्सीजन रिएक्ट करता है। अब आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो बहुत आसान है, आप इसका रेशियो निकाल लो। क्लियर? 10 का डिवाइड किया 4.8 हो गया, 32 अपन एक्स, एक्स इधर और 4.8 डाउन, डेसिमल हटाया, 16 से कटेगा 3, तो x equal to six point six seven gram oxygen आपको आवश्यक होगा अगर आप 10 ग्राम ऑफ मैग्नीशियम लेंगे। तो इस तरह से आपको 10 ग्राम मैग्नीशियम से कंप्लीटली रिएक्शन करने के लिए 6.67 ग्राम O2 molecule की आवश्यकता होगी। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन नीट ने पूछे हैं और फ्रिक्वेंटली 2023 में भी इसी पर एक क्वेश्चन नीट ने पूछा है। बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है, हम उस क्वेश्चन के बारे में कल डिस्कस करेंगे। साथ में इस टॉपिक से एक और बहुत अच्छा टॉपिक जुड़ा हुआ होता है, हम जिसको बोलते हैं लिमिटिंग रिएजेंट। तो लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसके स्टोइकियोमेट्रिक के कुछ और न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करके हम इसके कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। इसके साथ आपको एक चीज़ का और कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, परसेंटेज। जब आपसे परसेंटेज के ऊपर चर्चा की जाए तो आपको पता होना चाहिए परसेंटेज क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं। अगले लेक्चर में हम आपको परसेंटेज कैलकुलेशन के बारे में भी समझाएंगे। तो आज हमारा लेक्चर यहाँ समाप्त होता है। आप अपनी पढ़ाई जारी रखें और फिर हम बता रहे हैं मैथ्स में अगर प्रॉब्लम है तो हमारे मैथ्स फॉर नीट वीडियो को सब्सक्राइब करें, उसको आप देखें। उसमें हमने नीट में यूज्ड बहुत अच्छी अच्छी टेक्निक्स का, मैथ्स की अच्छी अच्छी टेक्निक्स का स्पेशल हमने वीडियो प्रिपेयर किया है। कैलकुलेशन, कैलकुलेशन आपका डिफरेंशियल, इंटीग्रल, ट्रिग्नोमेट्री, वेक्टर, इन सब के बहुत खूबसूरत से कॉन्सेप्ट हमने उसमें डिस्कस किए और वो ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जिनको आपको ज़्यादा लंबे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है। एग्जैक्टली हमने उन पॉइंट्स को टच किया है जिसके ऊपर नीट क्वेश्चन पूछता है। तो हम फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। जब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए, जुनून और जिद मत छोड़िए, क्योंकि जिद से बड़े-बड़े काम, अ, सफल हुए हैं, तो आपका अभियान भी आपकी जिद से सफल होगा। आप लगे रहिए, सफलता आपको निश्चित रूप से मिलेगी। जब तक आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए।